आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, नीचे कुछ संख्याएँ भिन्न भिन्न पंक्तियों और स्तंभों में दी गई हैं। कौन सी पंक्तियाँ स्तंभ आपस में किस प्रकार संबंधित हैं? आपके पास पाँच पंक्तियाँ दी गई हैं और चार स्तंभ दिए गए हैं। स्तंभ खड़े हो, खड़ी लाइनें स्तंभ होती हैं और पंक्तियाँ ये क्षैतिज होती हैं, मतलब ये पट लाइनें पंक्ति होती हैं। तो आपके पास चार विकल्प हैं, विकल्प नंबर एक, विकल्प नंबर दो, विकल्प नंबर तीन, विकल्प नंबर चार। अब इसमें से देखना है जो विकल्प में दिया गया है क्या वो बातें सत्य हैं। अब विकल्प नंबर एक कह रहा है पंक्ति एक तीन चार आपस में संबंधित है। पंक्ति एक तीन चार किस प्रकार संबंधित है? पंक्ति एक की बात करेगा ना तो ये देखिए क्या हो रहा है, पहले सात है, फिर चौदह है, फिर बयालीस है, फिर वन सिक्सटी एट है। तो ये क्या हो रहा है, सात से दो मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर सात को छः से मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर सात को चौबीस से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो आपको देखना है कि आप पंक्ति तीन में भी ऐसा हो रहा है। पंक्ति तीन में नौ को दो से मल्टीप्लाई हो रहा है, हाँ सही है। नौ को छः से मल्टीप्लाई होकर चौवन हो रहा है, हाँ सही है। नौ को चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ सोलह हो रहा है, हाँ सही है। तो पंक्ति एक और तीन तो संबंधित है। अब पंक्ति चार को चेक करते हैं। ये चार को जब हम दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो बीस हो रहा है, फिर दस को छः से मल्टीप्लाई करते हैं साठ हो रहा है, दस को चौबीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो दो सौ चालीस हो रहा है। हाँ, पंक्ति एक तीन चार आपस में संबंधित हैं। जिस प्रकार से ये पंक्ति आपस में संबंधित है उसी प्रकार तीन और चार भी संबंधित है। तो विकल्प नंबर एक आपका सही है। अब विकल्प नंबर दो को चेक कर लेते हैं कि दो तीन पाँच आपस में संबंधित हैं। अब पंक्ति दो की बात करते हैं। पंक्ति नंबर दो में आपका क्या है कि पंक्ति नंबर दो बोल रही है कि आठ सोलह चौबीस उसके बाद बत्तीस किस प्रकार संबंधित, आठ गुणे दो हो रहा है, आठ गुणे तीन हो रहा है, आठ से अड़तीस जाने के लिए ये मतलब आठ पंचे चालीस, लगभग चालीस से कम ही हो रहा है, तो ये गलत है। गलत नहीं है मतलब आठ से चालीस से कम ही है। तो देखिए क्या आगे की पंक्ति भी इस प्रकार संबंधित है। तो इसमें ये जो हो रहा है तीन तीन हम चेक कर लिए, दो ये इस प्रकार संबंधित है, तो क्या तीसरी भी ऐसे ही है? नौ दूनी अट्ठारह हो रहा है, नौ छक चौवन हो रहा है, जबकि इसमें तीन से आठ गुणे तीन हो रहा था, इसमें छः हो रहा है, तो इसलिए पंक्ति दो तीन आपस में संबंधित नहीं है। अब पंक्ति तीन को चेक करते हैं, एक तीन पाँच आपस में संबंधित है। एक में क्या हो रहा था, दो और छः और चौबीस से मल्टीप्लाई हो रहा था, क्या तीन में ऐसा हो रहा है? नौ दूनी अट्ठारह, नौ छक चौवन, उसके बाद हाँ इसमें हो रहा है। अब पाँच को चेक कर लीजिए, क्या ये वाला हो रहा है? पाँच में करेंगे ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह चौक चौवालीस। अब देखिए यहाँ पे छः से मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ चार से हो रहा है, इसलिए पंक्ति नंबर ये विकल्प नंबर तीन भी आपका गलत हो गया। अब विकल्प नंबर पाँच चार की बात करते हैं, दो तीन और चार आपस में संबंधित हैं। अब पंक्ति दो में क्या हो रहा है, आठ सोलह चौबीस और बत्तीस। पंक्ति दो में पहले दो से मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर तीन से हो रहा है, फिर आठ से हो रहा है, पाँच से हो रहा है, लेकिन वो कम ही है। तो देखिए क्या इसमें हो रहा है तीन में कि नौ दूनी अट्ठारह हो रहा है, नौ छक चौवन हो रहा है, नहीं हो रहा है, इसलिए पंक्ति नंबर, विकल्प नंबर आपका चार भी गलत हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर एक, क्योंकि एक, तीन और चार जो पंक्ति हैं सही संबंध रखती हैं। जिस प्रकार से पंक्ति नंबर एक संबंध रखती है उसी प्रकार तीन भी रखती है, उसी प्रकार आपका चार भी रखती है। तो एक, तीन और चार पंक्ति जो है आपस में सही संबंध रखती है, इसलिए आपका विकल्प नंबर एक सही हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।